23 जनवरी 2020 को शनी देव राशी परिवर्तन कर मकर राशी में प्रवेश करेंगे शनी के नक्षत्र परिवर्तन का असर 6 राशी वाल उपर होगा शनी का प्रवेश इसलिए भी विशेश हैं क्योंकि शनी, गुरू, केतू और शुक्र धनू राशी में एक साथ है शनी शुक्र के नक्षत्र गुरू की राशी में गुरू वा केतू के साथ है इसलिए अब शनी देव की दृष्टी में इन सभी का मिश्रित फल सभी राशीयों पर नजर आएगा शुक्र के नक्षत्र के आधार पर विचार किया जाता है तो सभी 12 राशियों के लिए लगभग मिश्रित फल ही रहेंगे परंतु 6 राशियों पर शनीदेव की विशेश क्रपा रहेगी ये वो राशियां है मेश शनी के नवम इस्थान पर होने से उन्नती के अफसर मिलेंगे और पराक्रम में व्रिद्धी होगी सिंग विदेश जाने के योग बन रहे हैं लाप के मौके मिलेंगे संतान से भी सुख प्राप्त होगा कन्या हर काम में सफलता मिलेगी माता का सयोग मिलेगा धनू, सयम के काम करने पर सफलता जरूर मिलेगी कुम्भ, प्रमोशन के योग बन रहे हैं, बिजनस में भी ग्रोथ होगी मेन, पराकर्म में व्रद्धी होगी और सोचे हुए शुट काम पूरे होंगे एशानेट न्यूज हिंदी की रिपोर्ट